हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। तो आज हम कक्षा चार का विषय हिंदी का अभ्यास प्रश्न पत्र सॉल्व करेंगे, जिससे आप अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकें। तो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सभी अपना अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पर अपनी कक्षा लिखेंगे और अपना सेक्शन लिखेंगे और यहाँ पर लिखेंगे अपना अनुक्रमांक। अब यहाँ पर प्रश्न नंबर वन है, नीचे दिए गए शब्दों के दो समान अर्थ वाले शब्द लिखिए, यानी कि आपको लिखने हैं यहाँ पर समानार्थी शब्द। तो पहला है यहाँ पर आसमान, तो आसमान के समानार्थी शब्द हैं आकाश और गगन। नेक्स्ट है बादल, तो बादल को और किस नाम से जाना जाता है? मेघ भी कहते हैं और जलधर भी कहते हैं। नेक्स्ट है पानी, तो पानी के और क्या-क्या नाम हैं? तो पानी को जल भी कहते हैं, नीर भी कहते हैं। अब आता है प्रश्न दो, पापा जब बच्चे थे पाठ के लेखक का क्या नाम है? तो यहाँ पर विकल्प दिए गए हैं, तो उस पर आपको सही का निशान लगाना है। तो ऑप्शन में है कल्पनाथ सिंह, सोहन लाल द्विवेदी, अलेक्सांद्र रस्किन, दामोदर अग्रवाल। तो इसका सही आंसर है अलेक्सांद्र रस्किन। तो यहाँ पर आप सही का निशान लगाएंगे। अब यहाँ पर प्रश्न तीन है, नीचे दिए गए प्रश्नों को पढ़िए और उचित विकल्प पर सही का निशान लगाइए। प्रश्न है, नाटक में बिल्ली कौन बना था? तो ऑप्शन है यहाँ पर नीना, सरला, मुन्नी। तो नाटक में बिल्ली नीना बनी थी, तो यहाँ पर आप सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है, घर से खाने का सामान कौन लाया? तो मुन्नी लाई थी, तरला या फिर नीना। तो घर से खाने का सामान मुन्नी लाई थी। अब यहाँ पर प्रश्न चार है, दिए गए संकेतों की मदद से निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखिए। तो यहाँ पर संकेत में शब्द दिए गए हैं छिपकर, पुस्तक, चित्र, भगाता। तो तस्वीर का अर्थ होता है चित्र, तो तस्वीर को चित्र कहते हैं, यहाँ लिख देंगे। नेक्स्ट है दुबक कर, दुबक कर यानी कि छिपकर। नेक्स्ट है धाता, धाता का अर्थ होता है भगाता। नेक्स्ट है पोथी, तो पोथी कहते हैं पुस्तक को। अब आता है यहाँ पर प्रश्न पाँच, नीचे दिए गए वाक्यों को उपयुक्त क्रिया शब्दों का प्रयोग करते हुए पूरा कीजिए। तो पहला है यहाँ पर, आज हम मैदान में खेलेंगे या फिर देखेंगे, तो यहाँ लिखेंगे हम खेलेंगे। नेक्स्ट है, इन दोनों से दाल कटवाएंगे या फिर बनवाएंगे, तो दाल को क्या कराते हैं, बनवाते हैं, तो यहाँ लिख देंगे हम बनवाएंगे। नेक्स्ट है, नीना ने रोटी खेली या फिर खाई, तो नीना ने रोटी खाई, तो यहाँ लिखेंगे खाई। नेक्स्ट है, बिल्ली जान बचाकर भागी या फिर नाची, तो बिल्ली जान बचाकर भागी, तो यहाँ लिख देंगे हम भागी। नेक्स्ट है, पेट में चूहे लगे क्या कूदने या फिर खेलने, तो पेट में चूहे कूदने लगे, तो यहाँ पर क्या लिखना है, कूदने। अब यहाँ पर आता है प्रश्न छः, नीचे दिए गए अनुच्छेद को पढ़िए और पूछे गए प्रश्नों के सही उत्तर लिखिए। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करना है, अनुच्छेद को पढ़ना है बहुत ध्यान से। उसमें से प्रश्न आएंगे आपको और उन प्रश्नों के आंसर आपको कहाँ से देने हैं, अनुच्छेद से ही देने हैं। नमक की ज़रूरत सभी को है, इसका मतलब है कि हर भारतवासी गरीब से गरीब भी यह कर देता है, कर यानी कि टैक्स देता है। बिंदा चाचा ने आगे समझाया, लेकिन यह तो सरासर अन्याय है। धनी की आंखों में गुस्सा था। इतना ही नहीं, भारतीय लोगों को नमक बनाने की मनाही है। महात्मा जी ने ब्रिटिश सरकार को कर हटाने को कहा, पर उन्होंने उनकी बात ठुकरा दी। इसलिए उन्होंने निश्चय किया है कि वे दांडी जाएंगे और समुद्र के पानी से नमक बनाएंगे। तो ये आपका अनुच्छेद है। अब इसमें से प्रश्न पूछा गया है कि नमक पर कौन कर देता है, तो कौन देता है, भारतवासी यानी कि भारतीय लोग। तो यहाँ लिखेंगे भारतीय लोग। नेक्स्ट है, धनी को गुस्सा क्यों आया? तो क्यों आया था धनी को गुस्सा? नमक पर कर देने की बात सुनकर धनी को गुस्सा आ गया। अब यहाँ पर प्रश्न तीन है, महात्मा जी ने ब्रिटिश सरकार को क्या करने को कहा? तो क्या कहा था? तो महात्मा जी ने ब्रिटिश सरकार को नमक से कर हटाने को कहा। नेक्स्ट प्रश्न है, गांधी जी ने क्या करने का निश्चय किया? तो क्या करने का निश्चय किया? उन्होंने निश्चय किया कि वे दांडी जाएंगे और समुद्र के पानी से नमक बनाएंगे। तो यहाँ लिखेंगे, गांधी जी ने निश्चय किया कि वे दांडी चल कर जाएंगे और समुद्र के पानी से नमक बनाएंगे। अब यहाँ पर प्रश्न सात है, उचित मात्रा लगाकर शब्दों को पूरा कीजिए। तो यहाँ पर पहला शब्द है सरज, तो यहाँ लिखेंगे हम से पर बड़े ऊ की मात्रा लगाएंगे सूरज। नेक्स्ट है रसन, तो यहाँ पर र के बाद आ की मात्रा लगाएंगे रासन। नेक्स्ट है पत, तो यहाँ पर त के बाद आ की मात्रा लगाएंगे तो क्या हो जाएगा पता। नेक्स्ट है अब मन, तो अब मन में भह पर हम छोटी ई की मात्रा लगाएंगे और मैं के बाद आ की मात्रा, तो क्या शब्द होगा अभिमान। अब यहाँ पर प्रश्न आठ है, नीचे दिए गए चित्र का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। संकेत शब्द यहाँ पर दे दिए गए हैं जिन्हें आपको अपने शब्दों में यानी कि जो भी आप लिखेंगे उनमें प्रयोग करना है। नाव, पानी, बरसात, बच्चे, घर, आनंद, खेल, मनोरंजन। तो आप देख सकते हैं चित्र में ये दो बच्चे हैं जो कि बारिश में बाहर बैठे हुए हैं और नाव का खेल खेल रहे हैं। बरसात का मौसम है, घर के बाहर एक तालाब है, तालाब पानी से भरा हुआ है जिसमें बत्तख तैर रही हैं। बच्चे तालाब में कागज़ की नाव चलाकर मनोरंजन कर रहे हैं।
और बरसात का आनंद ले रहे हैं और लकड़ी से नाव चलाने का खेल खेल रहे हैं। तो आप देख सकते हैं चित्र में क्या-क्या ये बच्चे कर रहे हैं। अब यहाँ पर है प्रश्न नाइन, अपने नाना जी को आपके विद्यालय में होने वाली विभिन्न गतिविधियों के बारे में जानकारी देते हुए एक पत्र लिखिए। तो यहाँ पर आपको पत्र का प्रारूप दिया गया है, आपको यहाँ पर लिखना है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, भेजने वाले का पता, यानी कि आपको यहाँ पर अपना पता लिखना है। तो जैसे कि आपका जो भी पता है आप वो लिखेंगे। ए बीस बटा बारह नई दिल्ली, यहाँ पर ये पिन कोड है। यहाँ पर पत्र लिखने की तिथि, यानी कि जिस तारीख में आप पत्र लिखेंगे वो तारीख लिखनी है, एक मार्च 2024। यहाँ पर संबोधन, यानी कि आप अपने नाना जी को संबोधन करके लिखेंगे, आदरणीय नाना जी। अभिवादन में नमस्ते, प्रणाम, आप कुछ भी लिख सकते हैं। आशा करती हूँ कि वहाँ सभी कुशल मंगल होंगे। यहाँ मेरी पढ़ाई ठीक चल रही है। हमारा विद्यालय बहुत अच्छा है। यहाँ समय-समय पर विभिन्न प्रतियोगिताएं होती रहती हैं, जैसे खेलकूद प्रतियोगिता, भाषण प्रतियोगिता, प्रश्न मंच, नाटक कला आदि। मैं आपको शिकायत का मौका नहीं दूंगी। मेरी ओर से नानी जी को चरण वंदन कहना। आपकी नातिन ऋचा। यहाँ पर सभी अपना अपना नाम लिखेंगे। तो आप इस तरीके से इस पत्र को पूरा करेंगे। तो ये था आपका प्रश्न पत्र। तो आप इस अभ्यास प्रश्न पत्र को दोबारा से पढ़ेंगे, लर्न करेंगे और अपने एग्जाम की तैयारी करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट अभ्यास प्रश्न पत्र के साथ।
If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.